नमस्कार दोस्तों, DD React के एक और रिएक्शन वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आलोक। तो आज जो वीडियो लेकर आया हूं वीडियो निमरा अहमद का। यूएई ने पाकी वीजाज रिएक्शन का सेहरा पाकी यूट्यूबर्स के नाम कर दिया। <laughs> लगता है कि मेहनत कुछ कामयाब हुई है। जो पाकिस्तानी यूट्यूबर्स जो हैं वो और पता नहीं जो भी इस तरह के लोगों के रिएक्शंस लेते हैं, बाकी जो लोग बुरा भला कहते रहते हैं कभी सऊदीया को कभी यूएई को, तो लगता है कि उनके पास बड़ी अथॉरिटीज़ के पास चीज़ें पहुंच गई हैं और वो बड़ी क्लोजली वॉच कर रहे हैं, जिसका नतीजा ऐसा आया। मुझे ऐसा लग रहा, पता नहीं आगे क्या है, चलिए देखते हैं।
आज हम बात करने वाले हैं, एक बड़ी अनोखी सी खबर सामने आ रही है। पहले तो दुबई ये कहता था कि पाकिस्तानी अपने भिखारी अपने पास रखें, अपने क्रिमिनल्स अपने पास रखें, इसकी बिना पर हम वीज़ास को रिस्ट्रिक्ट कर रहे हैं क्योंकि क्राइम्स बहुत ज़्यादा करते हैं। लेकिन अब एक अनोखी सी स्टेटमेंट सामने आ रही है कि Pakistani media इन्फ्लुएंसर्स की वजह से वीज़ास को रिजेक्ट किया जा रहा है, वीज़ास रिस्ट्रिक्ट किए जा रहे हैं क्योंकि जो पाकिस्तानी यूट्यूबर्स, पाकिस्तान पाकिस्तानी टिकटॉकर्स हैं, वो जो दुबई के अंदर मौजूद है वो बड़ा गलत इमेज पोर्ट्रे करते हैं दुबई का। जो पाकिस्तानी वहाँ क्राइम करते हैं उसको हाईलाइट नहीं करते, दुबई के कानूनों की वायलेशन करके दिखाते हैं, रेगुलेशंस के ख़िलाफ़ काम करते हैं और पूरी दुनिया में दुबई को बदनाम करते हैं, नेगेटिव इमेज दिखाते हैं, पाकिस्तानियों की नेगेटिव हरकतें नहीं दिखाते, जिसकी वजह से हमारी मुल्क की इंटेग्रिटी पर सवाल आ रहा है, हमारे मुल्क की सालमियत पर सवाल आ रहा है। तो Pakistani media इन्फ्लुएंसर्स की वजह से वीज़ा रिस्ट्रिक्ट कर दिए गए हैं। इस बारे में पाकिस्तान की अवाम क्या राय रखती है, अवाम की राय लेते हैं, मिलते हैं वीडियो के एंड पे।
नहीं नहीं, दुबई वाले तो ये चीज़ पाकिस्तानियों के मेरे ख्याल में इधर जो पाकिस्तानी उधर से जा काम करने जाते हैं, उल्टा उनके साथ ज़्यादती करते हैं, उनको यानी कि कुछ जो उनके होते हैं ना, यहाँ से जो बंदे वहाँ पर जाते हैं तो उनके पैसे खा जाते हैं, कुछ ये सुनते हैं, और जिनका अच्छे नहीं नहीं नहीं
वो कह रही है अच्छा अच्छा बोलो आ जाए
नहीं नहीं ना करो ये ना बेटा, ये बात है कि जो आप आप सवाल कीजिएगा ना।
और दुबई ने कहा है कि पाकिस्तानी यूट्यूबर, पाकिस्तानी TikToker, Pakistani social media influencer Dubai को ख़राब कर रहे हैं।
नहीं नहीं बेटा नहीं, ये टिकटॉकर जो है ना हमारे ये एडवांस लोग हैं, ये बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। और क्योंकि आजकल के जो आप जैसे बच्चे हैं ये खुश होते हैं सारा दिन, ये नहीं तो मोबाइल भी कोई ना देखे।
अच्छा काम कर रहे हैं। इसी दुबई में, यूएई में, रेगिस्तान में जब बारिश होती है तो इससे बड़ा बढ़िया कोई चीज हो नहीं सकती कि प्यासी धरती को पानी मिले। उसको आप लोगों ने क्या पोर्ट्रे किया पाकिस्तानियों ने, या पाकिस्तान के बड़े बड़े यूट्यूबर्स ने भी पोर्ट्रे किया, पाकिस्तान के लोगों ने पोर्ट्रे किया, क्या बताया कि अजाब आया है जी दुबई पर, यूएई में बारिश और तूफान आया तो अजाब आया है जी। क्यों? क्योंकि मंदिर जो बनवाए उन्होंने। दिल पर हाथ रखकर कहना, ये तुम लोगों ने कहा है कि नहीं, अभी भी कहते हो कि नहीं कहते हो?
मैं सैकड़ों वीडियोस दिखा दूंगा जिसमें ये सारे कह रहे हैं पाकिस्तानी लोग, पाकिस्तान के बड़े बड़े इन्फ्लुएंसर्स, तुम्हारे नेता चुपके से रैलियों में कह जाते हैं, देखा दुबई में अजाब आया ना, अल्लाह का अजाब आया क्योंकि उन्होंने मंदिर बनवाया है, कुफ्र का काम किया है। क्या ये दुबई के लोग नहीं समझ रहे? दुबई में जो राज कर रहे हैं उन तक बातें नहीं पहुंच रही हैं? पहुंच रही हैं, हम सब पहुंचा रहे हैं। और जो दुबई में भी लोग बैठे हैं पाकिस्तानी, वो भी ये कर रहे थे। अब झेलो, आया मजा। अभी तो पिक्चर बाकी है दोस्तों, अभी तो और भी मजा आने वाला है। ऐसे ऐसे वीडियोस आने वाले जहां पर लठ पड़ रही है आप लोगों को दुबई में और सऊदी अरब में, वो भी वीडियोस आएंगे, चिंता मत करिए।
ये तो ठीक है, बुरी बातें अच्छी नहीं लगती। जो अच्छे अच्छे टिकटॉकर हैं बेचारे वो कर रहे हैं खुशी से, हम भी खुश होते हैं। बच्चे हैं, जनरेशन, नई जनरेशन है आती है वो काम।
वो कहते हैं दुबई के अंदर ना पाकिस्तानी यूट्यूबर हमारी इमेज खराब करते हैं।
नहीं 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 बेटा, कोई इमेज नहीं ख़राब करता, हमारे यूट्यूब पर कुछ नहीं करते, ये अच्छे हैं, बहरहाल ये खुश करते हैं दुनिया को। हाँ <laughs> ये तो हाँ, ये खुश मज़ाहिया बातें करके अपना भी वक्त वो कुछ निकल जाता है, तो हम भी देखते रहते हैं उनको।
कैसे खुश करते हैं?
हाँ मैं भी देखती हूँ।
भी देखते हो? वो कह रहे हैं कि हमारी गवर्नमेंट ने ये फैसला किया है कि अब हम Pakistani media इन्फ्लुएंसर का बायकॉट करेंगे और इनकी वजह से वीज़े भी नहीं मिल रहे।
नहीं नहीं, वीज़े भी मिल रहे हैं, वो, वो और मसला है। ये जो जो आजकल आया है ना मीडिया पे, वो ये कर रहा है, वो जो कि सऊदीया हमारे साथ कुछ नहीं कर रहा, अच्छा तमन कर रहा है। ये दुबई की दुबई की बात करें, दुबई भी हमारे साथ कुछ नहीं कर रहा।
मैं दुबई की बात कर रही हूँ।
वीज़े का मसला और बन गया है, क्योंकि ये ना पाकिस्तानी जो है
मैडम, शुतुरमुर्ग जो होता है ना, जब वो खतरा देखता है तो अपना सर जो है वो रेत के अंदर घुसा लेता है, उसको लगता है कि खतरा है नहीं, खतरा खत्म। आप इस वक्त उसी शुतुरमुर्ग जैसा बिहेव कर रही हैं। नहीं नहीं, मैं नहीं मानती, नहीं हो रहा है, कुछ नहीं हो रहा, कुछ नहीं हो रहा, कुछ नहीं, हम तो अच्छा करते, अच्छा ओके। दुबई वाले पागल हैं, उनको दिमाग ही नहीं है, सबसे ज्यादा दिमाग आप ही के पास है। जिनका देश है उनके पास दिमाग नहीं है कि वो क्या कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं, बिना सोचे बेचारे पागलपन में आके, पागलपन के दौरे पड़ते हैं उनको कि अरे पाकिस्तानी को बैन करो, है ना, सब अच्छा है। आप जैसे लोगों ने और पाकिस्तानियों का सिर चढ़ा कर रखा हुआ है। गलती माननी नहीं है जी, जब तक आप गलती मानेंगे नहीं ना, आपका कुछ नहीं हो सकता।
बकौल उनके, वो कहते हैं कि ये ज़्यादा ही आने लगे हैं इधर काम करने के लिए, छा गए हैं आके। हाँ ये मसला उनका बना पड़ा है। वो कहते हैं कि
कह रहे हैं क्राइम्स करते हैं आकर।
यही बात कह रहे
क्राइम्स तो नहीं।
वो कहते हैं ये ना यहाँ पर हमारे गलियों में बैठकर एक भीख मांगते हैं, इलीगल एक्टिविटीज़ करते हैं, लड़कियाँ छेड़ते हैं, वो
हाँ ये बुरी बात, ये ये इलीगल काम, हाँ ये है।
यही बात मैं भी करना चाह रहा था कि वो इलीगल एक्टिविटीज़ की वजह से उन्होंने हमारे पाकिस्तानी लोगों ने यानी अपना नाम बर्बाद किया हुआ है ना, अपना ख्याल नहीं
नहीं नहीं उनका कसूर नहीं है।
जिस जिस पाकिस्तानी को लगता है कि उनके खिलाफ दुबई में, सऊदी अरब में साजिश की जाती है, उनको बेवजह निशाना बनाया जाता है, वो क्राइम नहीं करते हैं, मैं डेटा दिखाने वाला हूं, कपड़े फाड़ दूंगा मैं आप लोगों के। सऊदी अरब और यूएई में अगर पूरी दुनिया में जितने पाकिस्तानी बंद है ना, उसमें से शायद 80% सऊदी अरब और यूएई के जेलों में बंद है पाकिस्तानी, और क्राइम करने की वजह से। देखिए, Countries with highest numbers of Pakistani prisoners, जरा देखिए नंबर वन पर कौन सा है? सऊदी अरबिया, 12,156 पाकिस्तानी सऊदी अरबिया की जेलों में बंद हैं। यूएई 5,292, तीसरे नंबर पर है ग्रीस, यूरोप है ये, 811 पाकिस्तानी जेलों में बंद हैं। चौथे पर है भारत, 706 पाकिस्तानी जेलों में बंद है भारत की जेलों में। बहरीन में 450, इराक में 519, चाइना में 400 पाकिस्तानी जेल में बंद हैं। कतर में 338 पाकिस्तानी जेल में बंद हैं। यूके में 330, इटली में 330, ओमान में 309, टर्की में 308। अब जरा गौर कीजिए, यह है 2, 4, 6, 8, 10, 12, ये टॉप 12 कंट्रीज हैं जहां पर पाकिस्तानी जेलों में बंद हैं। इनमें से देखिए टॉप मोस्ट कितने मुसलमान कंट्री हैं। सऊदी अरबिया 1, यूएई 2, बहरीन 3, इराक 4, कतर 5, ओमान 6, टर्की 7। टॉप 12 कंट्रीज में 7 इस्लामिक कंट्रीज हैं जहां पाकिस्तानी सबसे ज्यादा बंद हैं। अब इसके बाद भी एक तो चोरी करो, ऊपर से जब चोरी का सबूत दिया जाए उसके बाद भी आप ना मानो, तो इसका कोई इलाज नहीं है मैडम, इसका कोई इलाज नहीं। पाकिस्तानी कौम दुनिया की बदतरीन कौमों में से, गलीज कौमों में से एक है, समझे?
नहीं रख रहे कि इन्हें चाहिए कि वहाँ पर खूब मेहनत करके अपने पाकिस्तान का नाम रोशन करें और इनके लिए यानी अपना नाम लोहा मनवाएं। कि
वो कहते हैं पाकिस्तानी जो है ना वो सोने पे सुहागे वाला काम कर रहे हैं। पहली बात तो ये गलियों में बैठकर भीख मांगते हैं, दूसरी बात ये कि यहाँ के यूट्यूबर्स, यहाँ के जो पाकिस्तानी इन्फ्लुएंसर वहाँ जाते हैं ना,
बिल्कुल ये सही बात है, ये भी देखा है।
नहीं, मैं इस मुहावरे से सहमत नहीं हूं। सोने पर सुहागा उस समय यूज किया जाता है, थोड़ा निमरा आपको भी समझने की जरूरत है, जब आप कोई अच्छा काम कर रहे हैं। पाकिस्तानी कोई अच्छा काम नहीं कर रहे हैं, तो यहां पर जो मुहावरा यूज होगा वो होगा एक तो करेला ऊपर से नीम चढ़ा। सभ्य भाषा वाला दिया है मैंने उदाहरण आपको, एक तो करेला ऊपर से नीम चढ़ा, दोनों ही कड़वे, ये कहावत है। सोने पर सुहागा तो मतलब कोई अच्छी चीज हो रही है।
हैं ना, वो और दुबई को ख़राब करते हैं।
नहीं, दुबई को तो बहुत बेहतर बना रहे हैं, दुबई में जाके काम करते हैं, दुबई चल रहा है पाकिस्तानियों की मेहनत की वजह से चल रहा है, ना कि दुबईयों की।
वहाँ इंडियंस भी हैं हमसे ज़्यादा।
जी इंडियंस हैं, लेकिन पाकिस्तानियों की एक्टिविटी यानी मेंटली तौर पर हिसाब से पाकिस्तान बहुत ज़्यादा जीनियस है।
काम ज़्यादा करते हैं। ये सऊदी अरब में काम करते हैं, उनकी वजह से ये इमारतें खड़ी करते हैं।
पाकिस्तानी जो
हाँ ये लोग हैं, कुछ लोग हैं जो बर्बादी कर रहे हैं, भीख मांग।
वो कहते हैं हमें हमारी
अरे मैडम, इमारतें मजदूर ही खड़ा करता है, मिस्त्री ही खड़ा करता है, लेकिन वो इमारत बनाना नहीं जानते, वो इमारत डिजाइन करना नहीं जानते, वो इमारत में किन किन चीजों की जरूरत है वो करना नहीं जानते, वो करता है इंजीनियर। अब आप इस बात पर अपनी छाती चौड़ी कर लें कि देखा इतनी बड़ी बुर्ज खलीफा बना दिया पाकिस्तानी पाकिस्तानियों ने। अबे वो बुर्ज खलीफा पाकिस्तानियों ने नहीं बनाया, पाकिस्तानियों का दिमाग वहां तक पहुंचेगा ही नहीं सोचने के लिए कैसे बनाएंगे नहीं करेंगे। सीमेंट पहुंचाना, ईंटें पहुंचाना, ईंटें जोड़ना, इससे इमारतें नहीं बनती हैं। इसलिए नाम आता है कि फलाने इंजीनियर ने, फलाने आर्किटेक्ट ने इमारत बनाई है, मजदूर का नाम नहीं आता। आप लोग की सोच जो है ना वो बहुत लिमिटेड है, तो चीजों को पकड़ ही नहीं पाती। और ब्रिलियंट माइंड है। <laughs> अबे तो पाकिस्तान में इतना ब्रिलियंट माइंड है तो पाकिस्तान क्यों नहीं इकोनॉमी में आगे बढ़ गया? खाए जाओ चूरन, खाए जाओ और पाकिस्तान के गुण गाए जाओ।
हमारी इमारतें खड़ी करने में, हमें बुलंदियों पर पहुंचाने में इंडिया का हाथ है।
नहीं बेटा नहीं, ये पाकिस्तानी मेहनत करते हैं, इंडिया वाले बिल्कुल नहीं करते। ये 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 गलत।
वहाँ जितनी बड़ी कंपनी है उसका सीईओ इंडियन है।
नहीं बेटा ये नहीं, मैं भी देख आई हूँ, मैं हज पे भी गई हूँ, पहले उम्रा कर रही हूँ। इंडियन के इंडियन काम नहीं कर सकते, ये बड़े जोशावर हैं हमारे पाकिस्तानी, काम करते हैं बहरहाल।
अगर हम काम करते फिर हम निकाले क्यों जाते हैं? वो कहते हैं इंडियंस मेहनत करने आते हैं, पाकिस्तानी शुगल मेला लगाने आते हैं।
सच बोलने के बिना पर निकाले जाते हैं, सच बोलने के बिना पर निकाले जाते हैं
नहीं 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 नहीं, एक और बात है,
बहुत सच बोलते हैं।
भी।
सच नहीं बोलते। एक और बात है हमारी पाकिस्तानी को, वो भीख क्यों मांगते हैं? और मांगते बहुत हैं, जो औरतें जाते हैं मर्द मांगते बहुत हैं, वो चुप करके बोलते हैं आराम से खाएं, काम करना ना पड़े। हाँ ये है हमारी, ये नहीं करना चाहिए, बहुत हाँ गलत हरकत है।
ये बड़ी गलत हरकतें करते हैं। मुस्लिम देश हमसे तंग आ गए हैं बेचारे,
हाँ ये हाँ, इसी वजह से सब बदनाम हो गए हैं।
हमें एटॉमिक पावर को जलील करी जा रही है। ये कोई बात हुई है भला?
हाँ बेटा ये ये बात है।
कितनी गलत बात है। उनको चाहिए ये एटॉमिक पावर के देश के मुल्क के लोग आए हैं, इनको सराखों पर बिठाएं। हमारा थोड़ा एक टेरर हो कि ऐसा ना हो वो हमारे सिटीजन्स को निकाले, हम उन पे बम फाड़ दे। उनको तो डर होना चाहिए ना।
नहीं बेटा नहीं, वो
कितनी बदतमीजी कर रहे हैं वो हमसे।
<laughs> अच्छा अल्लाह करम करेगा। ओके नहीं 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 कर रहे,
और हमारे काफ़ी दोस्त हैं जो एटॉमिक एनर्जी से वहाँ पर जाके काम कर रहे हैं, वो वो पाकिस्तान के बुनियाद पर ही वहीं पर काम कर रहे हैं। उनमें कुछ गेट्स देखा है तो उन्होंने उन्हें काम करने के लिए अपने पास बुलाया है।
बहुत अच्छे लोग भी मौजूद हैं, पाकिस्तानी बिजनेस मैन मैन मौजूद है, मेहनत करने वाले पाकिस्तानी भी वहाँ पर मौजूद है, लेकिन मैं उन लोगों की बात कर रही हूँ जो वतन का नाम वहाँ जाकर ख़राब करते हैं, जिनकी वजह से दुबई वाले बेचारे
दे रहे हैं।
वो इलिटरेस हैं असल में, इलिटरेसी की वजह से वो ऐसा कर रहे हैं। ऐसे लोगों को उधर भेजें ही ना या उन्हें अपने बुलाने के लिए एक्सेप्ट ना करें।
की मार के निकल जाते हैं, क्या करें अब?
नहीं, यहाँ से तो सफ़ेद पोश बन के जाते हैं, वहाँ पर फिर बर्बादी करते हैं। जो मांगते हैं ना बैठ के, ये नहीं करना चाहिए। हम भी कहेंगे हमारे पाकिस्तानियों समझो ये इस बात को कि भीख नहीं मांगनी चाहिए, हाथ अल्लाह ताला ने दिए हैं, माजूर नहीं हो, काम करके खाओ, गुनाह होता है। ये हक हलाल की कमाई बिल्कुल नहीं है मांगना।
अच्छा, सोशल मीडिया पर किस तरह से दुबई का इमेज ख़राब दिखा रहे हैं पाकिस्तानी यूट्यूबर्स?
बेटा मैंने तो नहीं सुना, शायद यूँ ना करना चाहिए, किसी को मुलव्विस नहीं करना चाहिए, उसमें किसी के खिलाफ बात नहीं करनी चाहिए। बेशक टिकटॉक बनाएं लेकिन किसी मुल्क के खिलाफ बात नहीं करनी चाहिए।
चीज़ों को, उनकी गलत एक्टिविटीज़ को शो ना करें।
पाकिस्तानियों की
आ, पा, पाकिस्तानी करते हैं ना उनकी गलत एक्टिविटीज़ को शो, तो वो दुबई वाले कहते हैं कि इनका करेक्टर लूज है, इनका <laughs> ये हमारे लिए नहीं <laughs> नहीं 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 नहीं
सही कहते हैं। तो गलत काम करेंगे तो सजा ही मिलेगी।
नहीं, गलत काम ठीक है, वो अगर पाकिस्तानियों का साथ नहीं देंगे तो उन्हें मजबूरन कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा ना अपना पेट पालने के लिए। ऐसे तो नहीं वो कुछ कुछ स्टेप।
हमारा जो ना ये अब जो वो बनाए, कौन बनाए, अमेरिका का ट्रंप बनाए, तो अब ये उसके पास बैठा है हमारा जो उसके पास जाकर बैठ गए हैं वो ना।
ट्रंप
हाँ, हमारे पाकिस्तान देखो ना, मेरा ना, हाँ ये कहते हैं कि वो बन गया, शहबाज शरीफ उनके पास बैठ गया कि खुदा के लिए ख्याल करना, क्योंकि वो उनकी बात मानता है।
शहबाज शरीफ
शायद इमरान खान आ जाए इसी वजह से, ये हेल्प ना करें उनकी।
Thank you.
Basically मेरा जो पॉइंट ऑफ व्यू है वो ये है कि जस्ट यही एक रीज़न नहीं है, नो डाउट के वीज़ा जो है वो बंद हो रहे हैं, लेकिन और भी कई प्रॉब्लम्स हैं, इश्यूज़ हैं जिनकी वजह से वहाँ पे पाकिस्तानी जाके अदर जो कंट्रीज़ हैं उनकी निस्बत पाकिस्तानी ज़्यादा मतलब वो बेगिंग कर रहे हैं, ठीक है। उसके बाद स्नैचर्स में इनका नाम आता है, फिर कई किस्म के ये फ्रॉड कर रहे हैं वहाँ पे, स्कैम्स हैं डिफरेंट जिनके अंदर पाकिस्तानी इन्वॉल्व हैं। तो वो लोग अपने कानून को बहुत ज़्यादा फॉलो करते हैं एज़ कम्पेयर टू पाकिस्तान। यहाँ पे आप रिश्वत के ज़रिए या और अपने सोर्सेज यूज़ करके निकल जाते हैं किसी भी केस से, लेकिन वहाँ जो है इस तरह नहीं है, उधर चीज़ें डिफरेंट हैं। तो इस वजह से मेरा ये पॉइंट ऑफ व्यू है बेसिकली कि ये रीज़न है जिसकी वजह से जो वीज़ाज़ हैं वो बैन किए जा रहे हैं। जस्ट जो है ये इन्फ्लुएंसर्स की आ, उनके ऊपर ना डाला जाए जस्ट, बाकी भी जो इश्यूज़ हैं उनको देखना चाहिए।
उनकी तो दुबई ने काफ़ी दफ़ा शिकायत की है, लेकिन अब उनका कहना यह है जो यहाँ के मीडिया इन्फ्लुएंसर्स हैं वो पहली बात तो ये हमारे रूल्स एंड रेगुलेशंस मानते नहीं हैं, हमारे कल्चर की रिस्पेक्ट नहीं करते, फिर जो पाकिस्तानी वहाँ कारनामे कर रहे हैं उनको सपोर्ट करके दुबई की इमेज को गिराते हैं ये नीचे।
अगर ऐसा है भी तो मेरा ये ख़्याल है कि उन लोगों को इस तरह सपोर्ट नहीं करना चाहिए। अगर एक कंट्री आपको सिक्योर इन्वायरमेंट प्रोवाइड कर रहा है तो मेरा ख़्याल है कि आप उनके रूल्स को फॉलो करें और जितना बेहतर हो सकता है वहाँ के माहौल को एटलीस्ट यहाँ जैसा अनसिक्योर ना करें, आप उसको बेहतर कर सकते हैं।
सर हम लोग एटॉमिक पावर है, मुस्लिम देशों में से हमारी कोई रिस्पेक्ट ही नहीं कर रहा। उनको तो चाहिए था हमारे तो एटॉमिक देश के लोग उनकी कंट्री में जा रहे हैं, उनको बड़ी इज्जत देते, सीईओ बनाते, क्या कहेंगे, डरते ही नहीं है हमसे।
बेसिकली इसकी चीज़ के ऊपर तो बड़े बड़े जो एंकर्स हैं वो भी नहीं बोल सकते। अभी मीडिया के अंदर आप सबको पता है कि स्ट्रिक्टनेस है काफ़ी। तो बाकी बात ये ठीक है कि हम एटॉमिक पावर हैं, लेकिन हम जस्ट नाम के एटॉमिक पावर हैं। कई सिचुएशंस ऐसी हैं जहाँ पे पाकिस्तान की ज़रूरत थी, पाकिस्तान को बोलना चाहिए था, लेकिन हम खुल के दुनिया के सामने नहीं बोल सके because of the policy of IMF and many other matters involved in it. So मैं जी जी।
अच्छा सर, हम लोग इतने क्रिमिनल माइंडेड लोग क्यों हैं? बैगिंग करते हैं, चोरियां चकारियां भी करते हैं। रिसेंटली दुबई पुलिस की एक वीडियो बड़ी वायरल हुई थी जिसमें वो पाकिस्तानियों को धमका रहे थे, कह रहे थे आप लोग अपनी हरकतों से बाज आ जाओ नहीं तो फिर जेलों के अंदर बंद होने के लिए तैयार हो जाओ। ये हरकतें तो हम करते हैं, हमने सोशल मीडिया को भी नहीं छोड़ा। सोशल मीडिया पर भी उसी तरह की एक्टिविटीज़ हम कर रहे हैं जिसकी वजह से हमसे तंग आ चुका है, प्रॉपर तंग आ चुका है दुबई। क्या कहेंगे, इतने ज़्यादा क्रिमिनल हम क्यों हैं?
अ, असल में पाकिस्तान में रहते हुए ना हम इजीली ये चीज़ें कर लेते हैं, यहाँ पे ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं होती ये सब कुछ करने के बाद। तो फिर हम ये सोचते हैं कि यहाँ के जो लोग हैं कि अगर हम फ़ौरन किसी कंट्री में जाएंगे, वहीं पे भी ये सब कुछ करेंगे तो उनके लिए कोई इशू नहीं होगा। तो यहाँ पे जब रूल्स स्ट्रिक्ट होंगे, जब यहाँ पे लॉ को रेगुलेट किया जाएगा, तो I think कि बाहर जो कंट्रीज़ हैं वहाँ पे भी जाके ये लोग उनके रूल्स को फॉलो करेंगे।
हाँ हाँ, वो कहते हैं हमारी इमेज को गिराते हैं। अभी भी अगर आपने देखा हो पाकिस्तानी बोलते हैं शेख हरामी है, शेख जो है वो यहूदी है, शेख पाकिस्तानियों के साथ अच्छा सलूक नहीं करते, शेखों में रेसिज्म बहुत ज़्यादा है, हम लोग यही कहते हैं।
रेसिज्म भी है, लेकिन आ, मैं गाली तो नहीं दूंगा क्योंकि वो लोग जो है काफ़ी बेटर हैं हमारी निस्बत। तो बाकी ये है कि रेसिज्म है, वो उसको प्रमोट करते हैं अपनी कंट्री में, लेकिन अगर आप रॉन्ग नहीं है तो मेरा नहीं ख्याल कि वो आपको विदाउट एनी रीज़न जो है आ, किसी भी केस में डाल देंगे या आपके लिए कोई हर्डल्स बनाएंगे वो इस तरह से नहीं है।
Thank you sir.
मैं ये कहना चाहता हूँ लाइक हमारे पाकिस्तानी इन्फ्लुएंसर्स हैं वो पाकिस्तान को बाहर रिप्रेजेंट करते हैं। लाइक वो कहते हैं कि है ना पाकिस्तानियों की कोई वैल्यू ही नहीं है और पाकिस्तानी वैसे तो हमारा काफ़ी है ना गरीब हैं वो तो हम भी हमें भी पता है। लेकिन वो अब जाते हैं लोग वहाँ पे तो है ना कुछ लोग होते हैं वो भिखारियों की तरह वहाँ पे मांगते भी हैं। तो है ना कुछ जैसे हो गया है कि है ना लोग जाते हैं यहाँ से वीज़ा लेके और है ना वहाँ पे अपने है ना मांगना शुरू कर देते हैं। सऊदीया में ऐसे काफ़ी है ना पिछली बार पिछले लास्ट ईयर रिपोर्ट आई थी कि है ना सऊदीया में काफ़ी है ना उमरा और हज की है ना वीज़ाज़ पे गए हैं लोग और वो वहाँ पर है ना भीख मांग रहे हैं। तो ये इस वजह से
ये तो वो बेचारे, हाँ, ये तो वो बेचारे शिकायत करते रहते हैं कि अपने बैगर्स को अपनी कंट्री में रखो, क्रिमिनल्स को अपनी कंट्री में रखो, लेकिन ये जो खबर सामने आ रही है वो मीडिया इन्फ्लुएंसर्स पर आ रही है, टिकटॉकर्स पर, यूट्यूबर्स पर, जितने मीडिया इन्फ्लुएंसर हैं उन पर सवाल उठ रहा है कि वो दुबई के अंदर रहकर सोशल मीडिया पर क्राइम्स कर रहे हैं, वो दुबई के इमेज को गिरा रहे हैं, वो दुबई के कल्चर के खिलाफ, दुबई के रूल्स एंड रेगुलेशंस के खिलाफ काम कर रहे हैं, नेगेटिव इमेज पोर्ट्रे कर रहे हैं।
लाइक पाकिस्तानियों पाकिस्तानियों का ये होता है कि उनको पता भी नहीं होता है कि वहाँ बाहर जाते हैं और है ना उन्हें रूल्स वगैरह का तो इतना पता नहीं होता है, तो वो हो जाता है रेगुलेशंस वगैरह। तो स्टार्ट में उन्हें भी चाहिए कि है ना वो पाकिस्तानियों को कुछ जब जाएँ तो है ना उनकी है ना उनको गाइड करें प्रॉपर, उनको सही तरह से है ना लाइक उनके रूल्स बताएं और है ना उस लिमिट में रह के है ना वो।
मैं इस बात से अग्री नहीं करता, क्योंकि जिस तरह के क्राइम करते हैं पाकिस्तानी, क्या आपको आ, पाकिस्तान की सरकार आपको पॉकेट मारी सिखाती है? क्या पाकिस्तान की सरकार आपको लड़कियों को छेड़ना सिखाती है? क्या पाकिस्तान की सरकार आपको रेप करना सिखाती है? क्या पाकिस्तान की सरकार आपको चोरी करना सिखाती है? क्या पाकिस्तान की सरकार आपको मर्डर करना सिखाती है? क्या पाकिस्तान की सरकार आपको ड्रग्स बेचना सिखाती है? इन सारे आरोपों में दोषी पाए जाने पर आप लोग जेल में बंद हैं पाकिस्तान। ये कोई सरकार सिखाकर नहीं भेजेगी ना कि मर्डर करना, चोरी करना, रेप करना, लड़की छेड़ना, ये करना, वो करना एक क्राइम है। अरे ये तो नेचुरल है। फ्रॉड करना क्राइम है, धोखा देना क्राइम है। आपकी सोसाइटी ही ऐसी हो गई है, दो नंबरी सोसाइटी है आपकी, दो नंबरी, और आप लोग फेक मुसलमान। अब क्या दिखाऊं? अभी एक वीडियो दिखाता हूं, ये ब्रिटेन का वीडियो है। बारह तेरह साल की बच्ची को इसने गलत हरकत करने के लिए इसने वो कर लिया। पाकिस्तानी ये बाद में कहने लगा कि जी ये मुझे रूल नहीं पता था, रूल नहीं पता था। क्या नहीं पता है कि ग्यारह बारह साल की लड़की के साथ आप ऐसा कुछ गलत हरकत करेंगे तो वो खराब बात होती है। देखिए,
Up you get. Up.
You try running, fella, and you've got problems. Sit your ass in there. Sit your fucking ass down.
Stay there.
Sit your fucking ass down.
Stay there. Stay there.
Do not move. Right, you're here to meet a 14-year-old child for sex, yes or no? Yes. Uh, sit
No, no, let me talk.
No, no, no.
Sit down.
Stay there.
Do not keep trying to get up.
I, I won't get up. I won't get up. Uh, just
No, no.
I'm telling you now. I tell you now.
Stay there. Let go.
You try to get up again, I put you on the floor and I kneel on you again. And you don't want that, do you? And you're sexually talking to our children. And then you turn up to meet them to have to rape them. Put your head up. Don't touch me. You've asked this child for indecent images. You've asked her for nude pictures of her. And you've asked to take pictures of her in the bathroom, nude. Why? Why have you done that? You did. I've seen the messages. Stop lying to me. I tell you what, I'm going to lose my shit in a minute.
Do you know- do you know what else?
You keep lose. You keep lying.
अब इसके बाद आप कहें कि इस चीज के लिए क्या सरकार सिखाएगी? तुम्हारी बहन के साथ ऐसा कोई करे तो तुम वो करोगे? तुम बोलोगे कि नहीं नहीं सरकार ने सिखाया नहीं है, इनको सिखाना चाहिए था, ठीक है कोई बात नहीं, जाओ माफ कर दिया, सरकार ने सिखाया नहीं। हम्म। आपकी सोसाइटी सड़ चुकी है, आपकी, आपका समाज सड़ चुका है, विकृत मानसिकता हो गई आप, आप लोगों की।
जूते मारने चाहिए।
अम, देखना चाहिए उन्हें, मतलब लाइक कि किसी भी कंट्री के बारे में उन्हें इतनी नेगेटिव इमेज नहीं देनी चाहिए कि उस कंट्री को एज अ पाकिस्तान का इमेज इतना गंदा लगने लग जाए। तो I think they should be like you know considerate about this one and I can't say anything else.
वो कहते हैं हमारी रेगुलेशंस की वायलेंस हो रही है, वो कहते हैं यहाँ पाकिस्तानी आकर एक तो अनएजुकेटेड लोग आते हैं, फेक डिग्रीज के साथ आते हैं, फिर पाकिस्तानी इन्फ्लुएंसर्स ये दिखाते हैं जैसे हम पाकिस्तानियों पर जुल्म कर रहे हैं, जैसे हम पाकिस्तानियों को यहाँ पर पता नहीं कितना मार कुटाई कर रहे हैं, जिसकी वजह से आपको पता है पाकिस्तानी लोग क्या कहते हैं, शेखों को हरामी कहते हैं। वो कहते हैं हमारी नेगेटिव इमेज पूरी दुनिया में फैलाते हैं ये टिकटॉक पे, यूट्यूब पर। आपको पता है सोशल मीडिया का दौर है, लोग सोशल मीडिया का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा करते हैं। वो कहते हैं हमारी हुकूमत इनसे तो बहुत ही तंग आ गई है।
तो फिर लाइक जो जो लोग ये करते हैं एटलीस्ट उनको देखना चाहिए, you know हमारी गवर्नमेंट को देखना चाहिए कि उनको वो करें कि वो शॉर्ट लिस्ट करें, then you know उनके ख़िलाफ़ एक एक्शन लेना चाहिए। दैट्स रियली नेसेसरी ताकि गवर्नमेंट को पता हो, सो दुबई की गवर्नमेंट को कि पाकिस्तानी गवर्नमेंट ने कोई एक्शन लिया है उनके साथ और फिर वो हमारे वीज़ाज इस तरह कैंसिल नहीं करें।
हम ऐसा क्यों करते हैं आखिर? क्या ऐसा हमारे साथ ख़ास मसला है कि हम लोग हर फील्ड के अंदर क्रिमिनल एक्टिविटीज़ करते हैं?
पाकिस्तानी पाकिस्तानी हैं ही गंदे
हाय अल्लाह।
इस मामले में एटलीस्ट के They they always love to portray negative image, चाहे वो पाकिस्तान की हो या बाहर की हो, उन्हें बस नेगेटिव इमेज को पोर्ट्रे करना होता है।
मतलब मिर्च मसाला हर चीज़ में चाहते हैं।
हर चीज़, हर
तो ये इतना मिर्च मसाला क्यों खाते हैं, क्यों चाहते हैं
पता नहीं, नहीं बताओ मुझे कैसे पता होगा।
इतने हम लोग एक्सट्रीमिज्म पसंद क्यों है फिर?
ये हमारी कौम का अलमिया चल रहा है इस वक्त और हमें इस पे काम करना चाहिए। आई थिंक हमें एटलीस्ट ये as a new generation I think कि मेरे साथ जो भी बंदा हो वो ऐसा एक्सट्रीमिस्ट ना हो, और हमें अपने नेक्स्ट जनरेशन को इस चीज़ की you know एक पूरी वो देनी चाहिए तलीम के एक्सट्रीमिज़म क्या है, ऑब्सेशन क्या है और कहाँ लिमिट क्या है आपकी। तो ये हमारे पूरी कौम का अलमिया है और हमें ये अपने सबसे ज़्यादा ये जिन इन्फ्लुएंसर्स को चाहिए कि वो ये एक्सट्रीमिज़म पे बात करें, चिल होकर उन्हें सिखाएं लोगों को चिल रहना कैसे होता है, और वो ही एक्सट्रीमिस्ट होके बैठे हुए हैं।
आप कह रहे हैं हम पागल हैं, हमारी काउंसलिंग करें।
काइंड ऑफ
अच्छा,
काउंसलिंग बनती है हमारी एज अ नेशन, हमारी काउंसलिंग बनती है, हमारी बनती है काउंसलिंग।
इलाज की ज़रूरत है।
हम बहुत ज़्यादा एक्सट्रीमिस्ट हैं, चाहे वो रिलीजन है, चाहे किसी किसी का अपना पर्सनल इशू है ना, we are extremist about that too, like bro that that's not a solution of everything, लेकिन हाँ we are extremist,
हाँ, हम तो किसी की पर्सनल बात में घुसना भी बड़ा ऐसे पसंद करते हैं जैसे हम कोई सुप्रीम कोर्ट के जज हों।
that's really true, I know.
अच्छा, एक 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 सवाल आपसे मैं यहाँ पर ये भी पूछना चाहूँगी कि देखिए, अगर इसी तरह की आ, हमारी हरकतें रहीं, इस्लामिक देश हमसे तंग आ गया, मुस्लिम उम्मा हमें बर्दाश्त नहीं कर रहे, कहने को हम तमाम इस्लामिक वर्ल्ड में इकलौती सुपर पावर है, सुपर पावर एटॉमिक बम हम लेकर घूमते हैं, उनको तो चाहिए हमें सराखों पर बिठाएं कि एटम बम है भैया पाकिस्तान के पास, हमारी भी मदद कर सकता है पाकिस्तान, तो फिर भी हमारी इज्जत नहीं करते, ये क्या बदतमीज़ी है?
Oh, that's the only reason I would say कि हम बहुत ज़्यादा एक्सट्रीमिस्ट हैं। हम हर मामले में बदतमीज़ी करते हैं, हम हम किसी भी मामले को कभी भी हमने अच्छी तरह देखा ही नहीं है, वो ना तो हमारी नेशन ने देखा है और ना ही हमारे हुक्मरान देख रहे हैं।
तो एटॉमिक पावर से भी नहीं डरते वो?
वो एटॉमिक पावर से वो क्यों डरेंगे? और भी बहुत से मुल्क हैं जिनके पास एटॉमिक पावर है, why would they damn care about that?
मुस्लिम देशों में हम है ना, इसीलिए पूछ रही हूँ।
मुस्लिम नेशंस में चाहे हम हैं, लेकिन हमारी हरकतें इतनी ख़राब हैं कि वो उनको लिए हमारे लिए कोई फ़र्क नहीं पड़ता उनके पास। वो ऐसे हैं कि इससे बेहतर तुम लोग ना ही हो तो अच्छा है।
तो वो इंडियंस को बड़ा प्रेफर करते हैं।
Indians are like kind of better too कि वो जानते हैं उनकी लिमिट्स क्या हैं, जो कि पाकिस्तानी नेशन इस वक्त नहीं जानती, इंडियंस जानते हैं। And being a Pakistani I would admire that कि वो एक तमीज़ से पोर्ट्रे करते हैं अपने मुल्क को, वो जहाँ भी जाते हैं उनका एक अच्छा नाम होता है इंडियंस का।
अच्छा, मैं एक यूट्यूबर हूँ, कल को अगर मैं दुबई का वीज़ा अप्लाई करती हूँ, उनको पता लग जाए ये भी एक यूट्यूबर है, सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर है, <laughs> मतलब मेरा पत्ता पहले ही कट गया।
एडिट करेंगे
नहीं, एडिट नहीं करूँगी, ऐसे ही लगाऊंगी। मतलब मेरा पत्ता पहले ही कट गया।
तो you know इसके लिए आपको बकाया इन्फ्लुएंसर्स को जाके ना उनको लग मारना चाहिए कि आपकी वजह से मेरे साथ ये हो रहा है। तो यहाँ आपको भी ये नहीं करना चाहिए। I would say कि आप ऐसी ना
मैं तो उनकी रॉन्ग इमेज नहीं दिखा रही, मैं तो पाकिस्तानियों की हरकतों को टारगेट कर रही हूँ ना कि ये ऐसे क्यों कर रहे हैं।
ऐसे नहीं करना चाहिए।
मैं तो दुबई को गलत नहीं कह रही, वो अपनी जगह सही है।
Of course they are right at that their place और you know आपको ऐसा नहीं करना चाहिए। आपको लोगों को अंदर ये डालनी चाहिए, इनकलकेट करनी चाहिए ये चीज़ कि हम बहुत ज़्यादा एक्सट्रीमिस्ट बन रहे हैं। We shouldn't be that much extremist. इस्लाम भी एक्सट्रीमिज़म को बहुत ज़्यादा उसके ख़िलाफ़ है और बहुत ज़्यादा मना करता है इस चीज़ से। हमें ये समझना चाहिए, हर बंदा इस्लाम को लेके एक्सट्रीमिस्ट हो जाता है। भाई इस्लाम खुद कह रहा है मैं हम एक्सट्रीमिज़म को मैं पसंद नहीं करता। सो।
तो लोग बात मान।
<laughs> अब इस पर हंसूं नहीं तो क्या करूं, अब इस पर हंसूं नहीं तो क्या करूं, क्योंकि आप लोग जो दावा करते हो ना, वो दावा पाकिस्तानी मुसलमानों के ग्राउंड रियलिटी से बिल्कुल अलग होता है, या पूरी दुनिया में कहूं मैं तो ये लिस्ट लगा रहा हूं, ये दुनिया के टॉप ट्वेंटी आतंकवादी संगठन है। जरा देखिए इसमें कितने मुसलमान वाले हैं, कितने इस्लामिक हैं। सारे के सारे टॉप हंड्रेड में आऊंगा तो नब्बे यही निकलेंगे। और आप कहती हैं कि इस्लाम वायलेंस नहीं सिखाता, अमन सिखाता। मुझे नहीं लगता, ग्राउंड पे तो नहीं लगता। आप मुसलमान हैं ना, आप इसको रिलीजन थोड़ा साइड में रख दीजिए और सोचिए कि दुनिया में जो मुसलमान देश हैं कितनी मारकाट मची हुई है, आज से नहीं चौदह सौ साल से मारकाट मची हुई है। जरा देखिए, यूरोप में भी मारकाट थी, शांत हो गई, आराम से रह रहे हैं। आज भी सीरिया देखिए, लेबनान देखिए, सूडान देखिए, नाइजीरिया देखिए, इधर इराक देखिए, उधर वो और भी कई कंट्रीज हैं, वो सारी तो याद भी नहीं है मुझे इतनी कंट्रीज। क्या वहां पर सुख चैन है? नाइजीरिया में मैं देखता हूं आए दिन क्रिश्चियंस के गांव के गांव काट देते हैं ये लोग। क्यों? इस्लाम फैलाना है। क्या कहेंगे इसको? ये अमन का मजहब है। हर आतंकवादी जो है उसका कोई मजहब नहीं होता, लेकिन हर आतंकवादी का मजहब मुसलमान क्यों है? वो तो मैं नहीं कहता, ये पाकिस्तानी जर्नलिस्ट हैं, वही कह रही हैं, आलिया शाह। सुनिए,
हर बंदा आपको कहता हुआ नज़र आएगा कि दहशतगर्दों का कोई मज़हब नहीं होता। इसकी वजह यह कि दहशतगर्द जो हमारे इस वक्त मुल्क में सब कुछ करते फिर रहे हैं वो मुसलमान हैं। इसलिए हम ये कहते हैं छुपाने के लिए कि ये तो हमारे मज़हब के लोग हैं, जो मज़हब हमारा है वही इनका है, तो भाई ये तो बड़ी बदनामी की बात है। तो कह दो कि दहशतगर्दों का कोई मज़हब नहीं है, दहशतगर्दों का कोई नज़रिया नहीं है। ये जो हमले कर रहे हैं ना आपके ऊपर, इनका मज़हब भी है जो सब जानते हैं और इनका नज़रिया भी है जो सब जानते हैं। मुसलमान मुसलमान को मार रहा है। आप ये चीज़ लोग इस पे बात करें इसलिए आपको डर लगता है, इसलिए हमें डर लगता है, ओहो ये तो अपने आप गरेबान में कैसे झांके हम। वरना दहशतगर्दों का मज़हब है कि जो कुछ हो रहा है उसमें कौन सा मज़हब और कौन सा नज़रिया इस्तेमाल हो रहा है और इस्तेमाल किया जा रहा है, कौन लोग हैं वो। इसलिए ये बात ना, ये अब फेक आइडियोलॉजीज़ हो गई हैं, इसको हमें समझने की ज़रूरत है। तो ये सब जो आ रहे हैं ना तालिबान, ये मुसलमान हैं, कलमा उस तरफ से भी पढ़ा जाता है और इस तरफ से भी पढ़ा जाता है। तो ये कहना अपने आप को बचाने के लिए ना कहें, वैसे आप इसको किसी और तरीके से इस्तेमाल करना चाहते हैं करें, लेकिन ये साफ नज़र आता है कि हम क्योंकि खुद यही हैं तो हम कहेंगे हो ये तो फिर अपना ही जो है वो सामने आ रहा है सब कुछ, ठीक है।
मैं कहता तो आप लोगों को बुरा लगता ना, तो एक मुसलमान जर्नलिस्ट, पाकिस्तानी जर्नलिस्ट वो कह रही हैं। सोचिए कभी इस पर कि ऐसा क्यों है, कुछ ना कुछ तो प्रॉब्लम है आपके अंदर। मान लेंगे तो शायद दुनिया ठीक हो जाएगी, वरना तो प्रॉब्लम बढ़ेगी, और प्रॉब्लम बढ़ेगी तो हर चीज की एक लिमिट है, उस लिमिट के बाद फिर कोई कोई कुछ नहीं देखेगा, फिर तो जो होगा देखा जाएगा, जिसके पास ताकत होगी वो करेगा। और आपको लगता है कि आप बहुत ताकतवर हैं तो आप लोग बहुत, मतलब आप लोग भूल कर रहे हैं। इतने से यहूदी हैं, देखिए उन्होंने क्या कर रखा है। आपने हजार मारे, वो चालीस हजार मार चुका है और आप कुछ नहीं कर पा रहे हैं। चार रॉकेट इधर से मारते हैं, चार रॉकेट उधर से मारते हैं, आदमी उनसे मरता है एक कभी दो, उधर से वो मिसाइल मारते हैं, आपके एक साथ तीन तीन सौ चार चार सौ साफ कर देते हैं। इतने से हैं, इतने से आप हैं इतने और वो हैं इतने, कौन ताकतवर हुआ? तो ये सब झूठी चीजें, चूरन खाना, ये सब बंद कर दीजिए। दोस्तों आप बताएं आप क्या कहते हैं। जल्दी मिलता हूं एक और नए वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद। तो अगर आप चाहते हैं मुझसे बात करना, मुझसे कोई सवाल पूछना, तो Fancall पर आप मुझसे कनेक्ट हो सकते हैं। Fancall में ये सुविधा है कि आप अपने हिसाब से वहां पर जाकर टाइम स्लॉट बुक कर सकते हैं कि आपको फलाने दिन मुझसे बात करनी है, फलाने टाइम पे मुझसे बात करनी है। लेकिन ये भी बता दूं कि ये पेड सर्विस है।